Unacademy. Let's crack it.
जी नमस्कार मित्रों, आज की इस वीडियो सीरीज का टाइटल है Repeaters को किन गलतियों से बचना है। आने वाली दो हज़ार चौबीस prelims के अंदर सबसे पहले हम कुछ जनरल एडवाइजरी देखेंगे, उसके बाद इकोनॉमी, गवर्नमेंट स्कीम वगैरह में क्या गलतियों से बचना है, और मेरे साथ दो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स भी मौजूद हैं, सुदर्शन सर और प्रतीक नायक सर, जो हमें उनके सब्जेक्ट्स के बारे में भी बताएंगे कि Repeaters ने किन गलतियों से बचना है। सर
बिल्कुल सर, मतलब मैं सभी लर्नर्स को यही रिकमेंड करूंगा कि इस वीडियो को और इससे रिलेटेड जो एक सीरीज आ रही है पूरी, मतलब तीन से चार वीडियोस की, उस सीरीज को आप कम से कम इस पूरी प्रिपरेशन के फेज में एक से या दो बार जरूर देख लेना, क्योंकि आप भरोसा मानिए इस पे इतना एनालिसिस किया गया है और जो सच्चाई है वो दिखाने का हम प्रयास करने वाले हैं। क्योंकि आज मुझे लगता है पढ़ने से ज़्यादा बाकी बहकावा बहुत है मार्केट में हर प्रकार का, चाहे मैं टॉपर्स की एंट्री देख लूँ, चाहे मैं किसी का व्लॉग देख लूँ, पर मैं पढ़ूंगा कब और कैसे पढ़ूंगा कौन बताएगा मुझे। तो उस चीज़ को हमें समझना होगा, उस उस टाइम की स्थिति को समझना होगा, इसीलिए हमने सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस शुरू किया है। तो आज के इस वीडियो में आपको सबसे पहले तो हम जनरल डिस्कशन बताएंगे, फिर सर के द्वारा इकोनॉमी के बारे में बताया जाएगा, मेरे द्वारा मैं आपको मतलब ज्योग्राफी इन्वायरमेंट का पैटर्न बताऊंगा, सर जो है आपको इतिहास का बताएंगे। तो एक एक चीज, और ऐसा नहीं कि ऊपर हवाबाजी चल रही है, प्रॉपर एनालिसिस के साथ पिछले तीन से चार सालों में ट्रेंड किधर गया है। क्वेश्चन में भी सब्जेक्ट में ये नहीं कहूंगा कि ज्योग्राफी से ये आता है, नहीं नहीं, टॉपिक वाइज, हिस्ट्री में भी टॉपिक वाइज चीजें बताने वाले हैं सर, और ईयर वाइज, और कोई एक टॉपिक कितनी बार रिपीट हुआ है, थीम्स कैसे रिपीट हुए हैं, तो बहुत एनालिसिस है। मतलब मैंने यदि आपसे कहा है कि लास्ट तक देखना है तो उसका कोई सेंस है, तो एक बार देखें और एक्चुअल में अपनी स्थिति को समझें। ये एक तरह से टेस्टिंग वीडियो है आप लोगों के लिए।
जी सर, जैसा कि दोस्तों सर ने आपको बताया, Mrunal सर ने, सुदर्शन सर ने, तो हम ये फोकस करेंगे कि <clears throat> आपको पीवाईक्यूज का एक ट्रेंड एनालिसिस दे और खास करके जो जो गलतियां आप कर रहे थे या सोर्स मैपिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से उसके ऊपर भी हम लोग टैकल करेंगे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए I will hand over the mic to Mrunal sir as well. और सर आप अपने इनपुट सर आप दीजिए sir, please sir.
thank you very much Pratik sir, Sudarshan sir. शुरू करते हैं। शुरुआत में हम जनरल एडवाइजरी और उसके बाद एक एक सब्जेक्ट में जाते हैं। देखिए, UPSC एक तो एनुअल रिपोर्ट थोड़ा लेट से देती है, तो अपने पास जो लेटेस्ट डेटा है वो ऐसा है दो हज़ार बीस का है। तो दो हज़ार बीस में करीब चार लाख बयासी हज़ार लोगों ने prelims दिया, उसमें फर्स्ट अटेम्प्ट वाले थे दो लाख छत्तीस हज़ार, मतलब forty nine percent of the aspirants were first attempt. उसके सामने सेकंड, थर्ड, फोर्थ और उससे आगे भी अटेम्प्ट वाले जितने हैं वो बाकी आप गिनो तो ऑब्वियसली वो इक्यावन परसेंट होंगे। अब हम देखते हैं कि जनरली यूट्यूब या जो भी सारे ट्विटर, टेलीग्राम चलता है, ये जो Repeaters हैं जो सेकंड, थर्ड, फोर्थ अटेम्प्ट दे रहे हैं उनके बारे में बातें कम होती है। मुझे ऐसा लगता है उसके दो कारण हैं। जो खा पी के बैठे हैं वो कोचिंग वाले ऐसा सोचें कि हम तो फर्स्ट अटेम्प्ट में उनको लूट ही चुके हैं, अभी वो वापस तो कुछ लेगा नहीं तो उसकी क्या बात करनी। या फिर ये जो भी व्लॉगर्स या रॉयल एंट्री टॉपर्स हैं वो ये सोचे कि हमने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हंड्रेड टॉपिक की लिस्ट दी थी उसमें से तो UPSC ने कुछ पूछा नहीं, तो अब ये दोबारा तो हमारी क्लिक बेटिंग में फंसने वाले नहीं, तो इनकी क्यों बात करें। तो आज इन्हीं रिपीटर्स को क्या ध्यान रखना है उसकी हम बात करें।
सर एक चीज और मैं यहाँ जोड़ूंगा कि जो इस बार एग्जाम दे रहे हैं, जो रिपीटर नहीं है, वो चीज भी इस वीडियो को देखेंगे तो उनको सच्चाई समझ में आ जाएगी कि भाई नेक्स्ट ईयर मेरे साथ ना हो ऐसा।
जी <laughs> एब्सोल्युटली
तो मतलब आप लोगों के लिए भी लर्निंग है। तो रिपीटर को मैं आपको मतलब सर बता के जो करंट ट्रेंड में लर्निंग पढ़ रहे हैं लर्नर्स, उनको भी ध्यान देना है भैया, बहुत काम की चीजें हैं इसमें।
सर। तो मित्रों यही एजेंडा है आज का। अब रिपीटर अलग अलग कारण, एक तो बैड लक हो जाए कि कुछ और मेहनत से पढ़ा था पर आया नहीं, लेजीनेस है वो मेहनत ही नहीं करता, UPSC व्लॉगर या कोचिंग इंस्टीट्यूट जो अपना मटेरियल अपडेट नहीं कर रहे हैं इसलिए बर्बाद हैं लोग, और रॉयल एंट्री टॉपर जो सस्ती पब्लिसिटी के लिए आपको ऐसी बात बताएं जो असल में उपयोगी ना हो। खैर, तो अब अपने लेक्चर की प्लेलिस्ट बनेगी general advisory, economy specific, geography, environment specific, history, culture, polity वगैरह, ये पूरी सीरीज है। तो चैनल को आप शेयर सब्सक्राइब करें और इस प्लेलिस्ट को फॉलो करें। तो सबसे पहले तो जनरल बातें चार पांच जो रखनी है, आप रेस में हार गए तो गैप कितना था, फासला कितना था।
हम्म
देखिए रिपीटर्स भी तीन जात के होते हैं, एक तो ऐसे कि उसको इंप्रूव नहीं, मैं एक्सपर्ट हूं मुझे सब आता है और ये तो बस बाकी मीडियम, बाकी कास्ट और बाकी कॉलेज और राज्य के लोग मेरी नौकरी छीन रहे हैं, that mentality if you have तो कुछ हो नहीं सकता। दूसरे ऐसे होते हैं कि वो फेल हो जाए तो फिर बाकी लोग क्या बोले, उस हिसाब से आंख बंद करके कुछ और किताबें और टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेता हूं और मेरा कल्याण हो जाए, तो भी मुश्किल है। तीसरे जो साइंटिफिकली अपनी गलतियों का एनालिसिस करें तो फिर सुधरने का अवकाश है।
हम्म
अब कट ऑफ वगैरह आप जानते हैं, वीडियो पॉज करके आप देखना। हम उदाहरण लेते हैं दो हज़ार बाईस की प्रीलिम का, क्योंकि उसका ऑफिशियल कट ऑफ आ चुका है, तेईस का ना बाकी। तो जनरल कैटेगरी में दो सौ मार्क में से अठासी मार्क के करीब आप लाते तो दो हज़ार बाईस की प्रीलिम क्लियर होते। अगर आप मान लीजिए रेस में हार गए तो गैप कितना था, सबसे पहले आपने वो एनालाइज करना है। फॉर एग्जाम्पल आपने साठ क्वेश्चन टिक किए और साठ क्वेश्चन आपने टिक किए, उसमें आपके चालीस सही थे, बीस गलत थे, करीब छियासठ का आपका स्कोर बने। तो फिर आपको ठीक है उस हिसाब से पढ़ाई भी बढ़ानी है, एक्यूरेसी भी इंप्रूव करनी है, वरना तो आप कुछ, लेकिन वो भी लोग क्या करेंगे, नहीं मैं तो बहुत ही नायाब हूं और मुझे सब आता है, वो पूरा साल बस टाइम पास करेगा, फिर वापस एग्जाम आ रही है लक्ष्मीकांत स्पेक्ट्रम थोड़ा देख लूं, तो हो नहीं सकता। दूसरा कॉम्बो ऐसा बन सकता था कि आप सिर्फ चौवालीस क्वेश्चन टिक करते और सारे के सारे करेक्ट हो जाते, हर एक क्वेश्चन के दो मार्क है, जीरो आप रॉन्ग आंसर देते तो अठासी मार्क हो जाते। पर असल जिंदगी में ये संभव नहीं है, क्योंकि आप बहुत सारे अतरंगी क्वेश्चन आते हैं, कुछ आप टिक करते हैं अपना जवाब गलत हो जाता है। आगे मान लीजिए कोई ऐसा था जिसने पैंसठ टिक किए, पचास उसके करेक्ट हुए और पंद्रह सवाल गलत हुए, उसका करीब उनासी, तो वो भी पास हो जाना है। सामने कुछ ऐसे होते हैं कि पुराने टॉपर्स की पुरानी वीडियो देख देख के कि नहीं सौ में से मैंने तो नब्बे क्वेश्चन टिक किए थे, बराबर, उसमें से पचपन करेक्ट हुए, पैंतीस रॉन्ग हुए, अब ये सी मैं कल्पना से नहीं बोल रहा, ये असल में ऐसा ही होना है, क्योंकि आजकल UPSC की प्रीलिम पिछले तीन साल में इतनी टफ हो गई है। एग्जाम के बाद हम लोग घर पे या ऑफिस में बैठ के इंटरनेट से ढूंढ ढूंढ के भी आंसर निकालना शुरू करें तो पचपन ही आसानी से मिलते, बाकी तो अलग ही दुनिया है। So then what will happen, fifty five correct, thirty five wrong, ninety question attempt किया, आपका स्कोर बने छियासी, तो आप वापस गलत होना है, कट ऑफ क्लियर नहीं होना आपका जो अठासी है। तो ये भी दिखाता है कि आपको पढ़ाई तो आपकी ठीक ठाक ही थी, उससे ज्यादा टिक हो नहीं सकता था, पर आप गलत सलाह में फंसे थे, ज्यादा आपने टिक कर दिया, एक्यूरेसी आपकी गड़बड़ हो गई और आप फेल हो गए। तो अब कहाँ पर है और आपको क्या सुधार करना है। अब जैसे ये आदमी है जिसके पचपन करेक्ट हुए, तो फिर उसने अब और तो वो क्या ही पढ़ लेगा, तो better he should try for more mock test, accuracy improve करे और बाकी उसकी प्लान बी की जो भी तैयारी है, मैं पोस्ट ग्रेजुएशन करूं, ये state service, I B P S, staff selection, वो करता रहे। क्योंकि आप समझो आपका इतना स्कोर हो रहा है, अब और ज्यादा पढ़ के और ज्यादा स्कोर तो होना मुश्किल है, तो पूरा दिन क्या दस घंटे लक्ष्मीकांत बैठ के रहना है या कुछ और भी करना है। There is a management principle कि अगर आपके पास दस घंटे हैं, आप अपने आप को एक काम दोगे तो आप एक कर सकते हो, आप अपने आप को तीन काम दोगे तो तीन भी कर सकते हो, वो तो टाइम के हिसाब से आप उसे एडजस्ट करें।
सही बात है सर।
सर इसमें आप कुछ बता।
इसमें ये बात तो आपने सही कही कि ये लर्नर को अब अपने सेल्फ स्टडी पे भी ज़्यादा भरोसा रखना चाहिए। एक जो कैटेगरी इसमें सबसे ज़्यादा लर्नर्स रहते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे को बस मेरे पाँच नंबर से मेरा prelims रह गया, छः नंबर से ही रह गया। तो मेरा मतलब यह है कि यहाँ पे आपको अपनी स्थिति को पहचानना पड़ेगा। इसमें मैं कहूँगा यदि मैं भी आपकी जगह होता तो मैं सबसे पहला काम ये करता कि पिछले एक दो साल के पेपर्स में और इस बार जब आप पेपर गए तो क्या चीज़ आपकी हमेशा सही हो रही है, तो उसको आप अलग रख दो बिल्कुल, और उसको कोशिश करो कि वो कभी आगे भी एग्जाम में गलत ना हो दोबारा। और रही बात क्या चीजें मिस्टेक्स हो रही हैं तो उन पे फोकस करना पड़ेगा। अब आप देखो हर बार कुछ ऐसी चीजें जो आज हम एनालिसिस करेंगे, इसलिए आज का ये जो पेपर है, आज का जो एनालिसिस में बता दिए कि कुछ ऐसे खास टॉपिक है, जैसे सर वो तीन चार साल से कंटिन्यू एक क्वेश्चन आता है ह्यूमन मतलब एनिमल के बिहेवियर वाला, तो थोड़ा सा किसी दिन मैं एक डेढ़ घंटा रिसर्च करूं, कुछ यूनिक ऐसे एनिमल्स निकालूं, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा आपको, तब जाकर आपका ये जो पार्ट है ना ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा। तो इसी सब चीजों के लिए एजुकेटर्स भी प्रयास कर रहे हैं। यही ऑब्जर्वेशन रखना है आपको कि मुझे जाना किस दिशा में, नहीं तो बताने वाले बहुत हैं कि ये पढ़ लेना ये पढ़ लेना, लेकिन कब पढ़ना, कैसे पढ़ना, कहां से निकालें, कौन सा कंटेंट निकालें, इस ये समझना बहुत जरूरी है, स्पेशली ये वाले लर्नर्स को।
एब्सोल्युटली। दूसरी तो पहले तो आप कट ऑफ की रेस में कितने दूर थे, ये पहली जनरल एडवाइस हुई। दूसरी कि अब आपने अपना वीक एरिया आइडेंटिफाई करना है और उसके लिए एक एक्सेल फाइल का काफी महत्व है। ये मैं एक एग्जांपल दूं जो कई बार मैं दे चुका हूं। गुजरात में जीपीएससी एग्जाम हुई कुछ सालों पहले और एक प्रश्न पूछा गया कि ये कलारी पयत्तु क्या है, वो केरला का मार्शल आर्ट है। अब आप समझो जिसने भी वो टाइगर श्रॉफ की कोई मूवी देखी हो, बागी, या फिर वो केरला घूमने गया हो, तो उसको ये पता होगा। अब उसका एक आंसर सही हो जाता है, वो घर आके क्या सोचता है कि मैंने तो जंग जीत लिया, बाकी निन्यानवे गलत हुए नहीं आए उसकी वो कभी परवाह करता ही नहीं। फिर जिस दिन फेल होता है तो वो हमेशा ब्लेम करे, नहीं ये तो दूसरे मीडियम वाले, दूसरे कास्ट वाले, दूसरे राज्य वाले मेरी नौकरी लेके चले गए, पर तो भाई तो तुम क्या कर रहे थे।
हम्म।
Everything is out for grab, आप में दम है तो निकाल के ले लो।
तो इस चीज से बचना है। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए अगर आप ये जो ऑस्ट्रिच है शतुरमुर्ग, उसकी तरह आप सर जमीन में डाल के कि all is well all is well all is well, तो कभी काम नहीं होगा। स्वीकार करना होगा कि क्या मुझे नहीं आया था, क्या आया था। एक एक्सेल फाइल बनाओ, serial number one to hundred question, क्या था subject, polity, sports, environment, difficulty क्या थी, इजी मीडियम टफ, थियरी का था, करंट का था, सोर्स मैपिंग करो कि वो कहाँ से पूछा था, और फिर कि क्या मैंने उसको अटेम्प्ट किया या स्किप किया, अटेम्प्ट किया तो मेरा करेक्ट हुआ या गलत हुआ, तो एक्यूरेसी मेरी थी कि नहीं थी।
सही बात है।
ये एक्सरसाइज आपको खुद से करनी है, पिछले तीन साल की तो कम से कम, उससे ज्यादा करो तो और बेहतर, तभी आपको पता चल।
हम्म।
देखिए आप किसी और के भरोसे मत रहो, मैं या कोई भी और टीचर आपको ग्राफ बता दे तो उससे आपको झटके नहीं लगेंगे कि मुझसे असल परीक्षा में क्या गलती हुई।
हम्म।
एक्यूरेसी तो आपको अपनी देखनी पड़ेगी कि तुमसे क्या छूट गया था, ओनली then. और फिर यहाँ एक्सेल में कमांड होता है, आप सॉर्ट फिल्टर या सॉर्ट का कमांड दो, आपको बता देगा कि अच्छा करेक्ट रॉन्ग में ये था, स्किप अटेम्प्ट में ये था वगैरह। Automatically you will find out कि क्या पॉसिबल था क्या पॉसिबल नहीं था। जो सर
बिल्कुल सर, एक चीज एक और है इसमें, अ, जैसे आपने एक्सेल का बताया है, बहुत सारे लर्नर्स कर लेते हैं, कुछ ऐसे लर्नर्स हैं जिनको सर एक्सेल वगैरह या इतने संसाधन नहीं होते, तो इसका एक यही इलाज मेरे अपने ओर से मैं बताना चाहूंगा। आप सिंपल ये थॉट सर का काम का है, समझो कि सर क्या कह रहे हैं आपसे कि भाई एक चीज आपके पास रिकॉर्ड में होनी चाहिए। मैं मेरे को एक्सेल नहीं आता तो मैं कॉपी पेन में भी अपना रिकॉर्ड रख सकता हूँ कि मेरे से कितनी गलती हो रही।
बिल्कुल
सोर्स मैपिंग में एन सी ई आर टी कोई नहीं बोल रहा कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं की साइंस की पढ़नी है, लेकिन मैंने एक दो क्वेश्चन देखे जो वहां से दिख रहे हैं, तो ये मेरी सोर्स मैपिंग में नोट डाउन कर लूंगा। तो एक्सेल मान लो, क्योंकि क्या है अपना मन तो ऐसा ट्रेंड होता है सर कि बहाने कहीं ना कहीं निकल ही आते हैं। अब Mrunal सर ने कहा था इतना बढ़िया, मेरे को तो एक्सेल ही नहीं आता, तो मैं एक्सेल सीखने जाऊंगा पहले, फिर इस पे आऊंगा। अब ऐसा ना करें, आप नॉर्मल अपनी कॉपी में पर करो, ये इस थॉट पे काम करो, ये बहुत सही चीज है। आपको आपका सच पता होना चाहिए, सीधी बात।
बिल्कुल सही, अपना सच खुद को पता होना चाहिए, वरना अगर आप ये नहीं करेंगे तो आप बार बार रिपीट देख।
हाँ, फिर व्यस्त यहाँ रहेंगे अपन।
पर ये जो मेरा फेवरेट टॉपर टीचर या सब्जेक्ट है, मैं उसमें फैन बॉय की तरह लगा रहूंगा, भले दुनिया और ट्रेंड कहीं और ही जा रहा है।
हाँ, ये तो सर मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ये वो चीज है कि जैसे हम कहते हैं ना कि जब मेरा पढ़ने में मन नहीं लग रहा है तो क्या करूं, तो बेटा पढ़ ले। अच्छा सर फिर भी कोशिश करी नहीं कर रहा हूं, तो फिर ये कर ले। तो मेरे हिसाब से आधे से ज्यादा टाइम आपका यहाँ जा रहा है। और मैं कहूंगा कि इसके जस्ट पहले वाला सर आपने एक वो कॉलम बनाया था ना, इसमें उसका भी एक कॉलम होना चाहिए आज के टाइम पे जो ट्रेंड का, कि <laughs> मतलब मैंने आ, हाँ, तो एक चौथा कॉलम वो वाला भी होना चाहिए कि मेरा जो है फैन पेज में, मेरा जो है यहाँ पर रॉयल एंट्री वीडियो देखने में, और जो है कई बार स्ट्रेटेजीज देखने में, स्ट्रेटेजी में भी सर इतनी स्ट्रेटेजी हो गई है कि कंफ्यूज में कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार, तो थोड़ा सा आप ध्यान रखें।
जी हाँ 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 हाँ, चार जात के रिपीटर होते हैं।
और एक चीज और कि आप किसी एक चीज से पढ़ रहे हैं, एक शिक्षक को फॉलो कर रहे हैं, तो पहले पढ़ लो भाई। दस जगह हम करेंगे तो दस जगह चीजें यही रहेंगी। तो एटलीस्ट मेरे हिसाब से आपका ध्यान थोड़ा सा एक सही जगह पे हो। ये सब बाद में कर लेना मेरे हिसाब से, पर अभी जब पढ़ने का लर्निंग फेज है मेरे हिसाब से ये बहुत जरूरी इतना नहीं है जो आपको समय आपका कहीं ना कहीं ले जाता है हमेशा।
जी सर, देखिए बाकी सक्सेसफुल कैंडिडेट क्या कर रहे हैं उसका ध्यान रखना चाहिए।
हाँ
हमेशा ऐसा भी नहीं कि हम दूसरों से अलग रास्ता चुने तभी हम जीतेंगे, बट साथ ही साथ कि भेड़ चाल करना भी हमेशा जरूरी नहीं है। खासकर जो पुराने टॉपर्स हैं वो अपने जमाने में और बातें करें। यूट्यूब का एल्गोरिदम क्या है कि जिसका वीडियो चलता है उसको बार बार रिकमेंडेड लिस्ट में दिखाए। अब कोई टॉपर दो हज़ार चौदह में सोलह में सिलेक्ट हो गया, अब वो कहे मैं तो बिना CSAT पढ़े भी सिलेक्ट हो गया। हाँ भाई वो हो सकता है, अभी तो एग्जाम का ट्रेंड काफी टफ है। मैंने तो मिडाइवल हिस्ट्री नहीं पढ़ा था, मैं तो वर्ल्ड मैप भी नहीं देखता था, मैं तो कोई ज्योग्राफी भी ऐसे ही छोड़ के गया था, मैं तो सिर्फ डे वन से mains और मॉक टेस्ट की तैयारी करता था। तो बस अब टॉपर ने बोला है तो सही बोला होगा, और मैं उसका महल देख के खुद का झोपड़ा जला दूं, तो भाई पिछले तीन साल में काफी सारे बदलाव आ चुके हैं।
सर, ये ये बहुत मतलब काम की चीज़ आपने भी हमने यहाँ हाईलाइट करी है, क्योंकि मेरी परवरिश, आपकी परवरिश, हर की परवरिश सबकी अलग अलग हुई है। मैंने मान लो एक ज्योग्राफी का किसी लर्नर को, या मैंने मतलब मान लीजिए कोई टॉपिक पढ़ा दिया, उसको समझ आ गया, तो वो जब भी बोलेगा वो ये बोलेगा कि मैंने नॉर्मल पढ़ लिया था, पर उसको देख कर लर्नर फिर कई बार सोचते हैं यार इनने कम पढ़ा तो मैं भी कम पढ़ लूंगा। तो कुछ चीजें हमें पहले से आती हैं और कुछ नहीं आती है, तो हम किसी का सुन के कम से कम ना करें। वो तभी हो पाएगा जब वो एक्सेल वाली फाइल आप मेंटेन रखोगे, अपना सच हर दिन चेक करोगे। और कुछ नहीं लगता, दस पंद्रह मिनट लगते हैं सर, नहीं तो आधा टाइम हम शेड्यूल बनाने में तो खराब ही कर लेते हैं। Ten to ten fifteen lunch time, breakfast time, उसको सजाने से अच्छा मेरे हिसाब से आप इस तरह से कर सकते हैं। तो ये चीज थोड़ा सा बहुत जरूरी है मुझे लग रहा है।
आजकल दूसरी एक और तकलीफ है कि ट्विटर, टेलीग्राम, यूट्यूब आप फॉलो करते हैं तो उसमें आपको लेटेस्ट चीज दिखाई जाती है।
हम्म।
अब आप समझो कि जो मई महीने में प्रीलिम हुई उस वक्त आग लगी थी, तो बहुत सारे कि नहीं है तो आई I T वाले भी सॉल्व नहीं कर सके, आई I am वाले भी सॉल्व। अब वो वाला जो जो चल रहा था वो सब माहौल अभी आपको दिखेगा नहीं। तो अभी अगर आप फॉलो करते हैं किसी को या कुछ रिकमेंडेड लिस्ट में, तो आप ये सोचेगी नहीं हो तो आसानी होता है CSAT, फिर असल दो तो पता चले।
हाँ।
तो इसलिए एक्सेल फाइल वगैरह बनाओ। उसी तरह कुछ तो रॉयल एंट्री टॉपर या तो उन्होंने पूरी बात करी है लेकिन यूट्यूब शॉर्ट में सिर्फ एक आध लाइन दिखाई जा रही है, <clears throat> या खुद से फेमस होने के लिए वो कुछ और ही बोल रहे हैं कि मैं तो डे वन से सिर्फ mains Answer Writing और मॉक टेस्ट ही देती थी। अब वो बात ऐसी वो खुल के नहीं बोल रही बहन, या उसने बोला है लेकिन शॉर्ट्स में वो बात काट दी गई है। तो हम ऐसी, अब आप वो समझो अगर उसने सेकंड अटेम्प्ट थर्ड अटेम्प्ट दिया और उसके तो ठीक ठाक हर बार प्रीलिम क्लियर होते हो, तो वो तो डेली फिर कुछ नहीं पड़ेगी बेसिक प्रीलिम। अब इस बार जो निबंध में पूछा, mathematics is the music of reason, या society that has more justice is a society that needs less charity. अब ये ऐसी चीजें हैं कि आपको बहुत सारे अलग अलग विषयों का ज्ञान होना चाहिए। मैथ्स की आप बात करें तो उसमें ये जो लॉन्जिट्यूड, लैटिट्यूड, टाइम जोन, ये सब तो मैथ्स ही है, भले ज्योग्राफी है, या इकोनॉमी में रेपो रेट से लेके टैक्स कितना होना चाहिए वगैरह, तो पर वो कब समझ आएगा?
हम्म। सही।
जब आपने बार बार सब्जेक्ट को देखा है, रिवाइज किया है। तो फिर डे वन से तो ये सब हो नहीं सकता, सिवाय कि माँ के पेट में ही सारे विषय पढ़ के आए थे तो पैदा होने के डे वन से ये हो सकता है। दूसरी बात, आगे मैंने आपको बताया कि कुछ लोग नब्बे क्वेश्चन टिक करते हैं और फिर एक्यूरेसी बहुत उनकी बेकार हो जाती है। उसका एक कारण मुझे ये लगता है, ये दो हज़ार चौदह, पंद्रह, सोलह या पुराने जो टॉपर्स हैं उनके रिकमेंडेड लिस्ट में आप वीडियो देखते हैं। अब उनके ज़माने में ऐसा था कि पेपर थोड़े इजी रहते थे, आप आंख बंद करके नब्बे डाल दो तो उसमें इतने करेक्ट हो जाएं, कट ऑफ अपना निकल जाए। पर आप समझो, जस्ट लाइक डेविड धवन की मूवी आजकल नहीं चलती है, उसी तरह ये जो पुरानी फॉर्मूलाज हैं वो आजकल नहीं चलती। इसका खास ख्याल रखिए। प्रतीक सर, आप इसमें कुछ बताना चाहिए।
जी सर, मतलब आ, कैसा है कि फॉर्मूलेस के अंदर पहले चलता था कि maximum attempt will maximum marks, okay, अब आज की तारीख में वो नहीं चल रहा है। दूसरा, पुराने फॉर्मूले में <clears throat> आप देखोगे तो फैक्चुअल नेचर ऑफ क्वेश्चंस थे, उसका नेचर ऑफ क्वेश्चन पूरी तरह से बदल गया। मतलब ये मूवी जैसा ही है कि जैसे जनरेशन चेंज होती है वैसी वही चीज़ होगी। अभी जनरेशन चेंज मतलब यहाँ तो क्या है कि ये नाइन्टीज़ से लेके टू थाउजेंड तक की है। अभी ऐसा हो रहा है कि दो हज़ार पंद्रह सोलह के अंदर जो क्वेश्चन पूछा था वो दो हज़ार तेईस के अंदर बहुत डिफरेंशिएटेड फॉर्म में आ रहा है। मतलब एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। सिंपल चीज़ है, जैसे मिडिवल हिस्ट्री के ऊपर मैं बात करूंगा, लोग मिडिवल हिस्ट्री नॉर्मली छोड़ के जा रहे थे। आप पिछले तीन चार सालों से देखोगे तो मिडिवल हिस्ट्री से पॉलिटिकल हिस्ट्री भी आया है, कल्चरल हिस्ट्री भी आया है, इस बार mains के अंदर टेक्नोलॉजिकल हिस्ट्री पूछ दिया। मतलब अल्टीमेटली हमको ये पता चल रहा है कि जो मेथोडोलॉजी हम लोग तैयारी कर रहे थे पहले के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई नहीं ऐसे करेंगे, है ना, यही एक ट्रेंड में फिक्स फॉर्मेट में करना है, वो सब कुछ पूरी तरह से टूट गया है। तो अब ये नहीं चलेगा। हमें जो अप्रोच है तैयारी का, मेथोडोलॉजी है पूरी की पूरी, सब्जेक्ट को ग्रास्प करने की जो डेप्थ है वो भी हमको थोड़ी नए सिरे से सर देखने की आवश्यकता है।
अंग्रेजी में एक कहावत है मित्रों, one swallow does not make a summer. Swallow एक पक्षी है, वो जब दिख जाए तो ऐसा नहीं कि अब समर आ गई, मतलब वो शायद जहां पर सर्दी ज्यादा होती है उनके लिए है। अब उसी तरह कोई एक टॉपिक का पूछा जाना या नहीं पूछा जाना वो ट्रेंड नहीं है। आजकल मैं देखता हूँ बहुत सारे ये UPSC Vloggers जिनको खुद उन्होंने तीन से ज्यादा दिवालियां देखी नहीं UPSC में, और बस तीन साल में कुछ आया कि नहीं आया तो आजीवन कभी आएगा नहीं, कोई पूछेगा नहीं, वो उनकी सोच रहती है। और फिर पूरा दिन लगे इसका लंबा है हैंड आउट, इसका छोटा है पावर पॉइंट, ये पढ़ो ये मत पढ़ो, ये छोटी सी किताब है, तो पास होना मुश्किल है। You have to put comprehensive efforts. आठ नौ महीने अगर बाकी हो प्रीलिम के तो अभी से ऐसे शॉर्टकट क्यों लेने कि नहीं ये तो इतना छोटा मटेरियल है, ये इतना बड़ा मटेरियल है, इसको देखो इसको मत देखो। पिछले तीन साल में कुछ नहीं पूछे तो वो ट्रेंड है कि नहीं है, that is a totally useless advice. कुछ साल पैसे पहले ये पूछा कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स में कौन सी चीज को फूड वेटेज कितना ज्यादा या कम है। अब वो जब मान लीजिए पूछा दो हज़ार बीस में, तो उससे पहले दस साल तक का एनालिसिस करो, कभी आपको ऐसा प्रश्न दिखे नहीं, तो इसका मतलब क्या वो ट्रेंड नहीं है।
अगर आप दूसरी एग्जाम देखें UPSC की, जैसे engineering service exam, C D S, C A P F, तो पता चले ऐसा तो पूछ रहे हैं, तो प्रोफेसर को तो पता है कि सीपीआई टॉपिक में ये भी पढ़ के आना चाहिए, ही एक्सपेक्ट्स you. हर जगह आप ये सोचिए कि अच्छा हर साल बुद्धिज्म जैनिज्म पूछे तो वो ट्रेंड है, बाकी सब पूरी हिस्ट्री में कुछ देखने की जरूरत नहीं है, तो वो तो कैसे चले। तो please don't follow this, one swallow does not make a summer, ये आप ध्यान रखो।
सर इसमें भी ये ट्रेंड में भी आजकल क्या चल रहा है कि जैसे बुद्धिज्म जैनिज्म में बीच में संप्रदाय पूछे जा रहे थे, सेक्ट, कि भाई स्वतंत्रिका कौन था, समत्या कौन था, स्थानकवासी था। तो ये ट्रेंड सेटर्स में क्या किया, पूरा लिस्ट बना दिया इधर उधर से, किसी ने क्रोनोलॉजिकली नहीं देखा कि भाई कौन सा संप्रदाय कहाँ से निकल के आया, उसके पीछे के हिस्टोरिकल रीजंस। अब UPSC वहां से डाइवर्ट कर गया, उसने कहा कि भाई चलो ये ट्रेंड बन गया, लोगों को समझ में आ रहा है, दो दो बार सवाल आ गए। तो अब UPSC जैनिज्म बुद्धिज्म के लिटरेचर के ऊपर से सवाल आ रहा है और कौन सी किताब जैनिज्म के साथ नहीं है, कौन सी नहीं है। अब ये सिंप्लीफाइड चीज है। और एक एक बार सवाल आया कि कौन से स्कॉलर जैन स्कॉलर या बुद्धिस्ट स्कॉलर है। तो अल्टीमेटली तो ये है कि भाई अगर आपने कॉम्प्रिहेंसिवली बुद्धिज्म पढ़ा है तो आपको सेक्ट भी पता होगी, आपको लिटरेचर की बुक्स भी पता होगी, और कौन से व्यक्ति बुद्धिज्म या बुद्धिस्ट स्कॉलर के रूप में जो साहित्यकार थे या जिनका कंट्रीब्यूशन एक संत के रूप में था वो भी मिल जाता है। तो बच्चे आजकल सर यही कर रहे हैं कि एक साइड का जो पूछ दिया फिर उसके ऊपर से वो लेके पीएचडी कर देंगे और बाकी सारे टॉपिक्स को निगेट करेंगे। तो जैसे सर आपने कहा कि कॉम्प्रिहेंसिव करने की आवश्यकता है, वन सिंगल एक, एक ऐसा विंडो बनाना है जहां सब कुछ कवर हो जाए। सर
मैं एक और भी चीज़ ऐड करना चाहूँगा, कुछ लोग ये शिकायत करते हैं प्रतीक सर के पावर पॉइंट बहुत लंबे हैं। अब भाई हिस्ट्री इतना लंबा पूछा जा रहा है तो स्वाभाविक है पावर पॉइंट लंबे होने। आप ये कहना चाहते हो कि मतलब फीस भी लो हमसे और हमको मटेरियल भी छोटा दो ताकि हम फेल हो जाएं, तो दोनों हाथ से मतलब लड्डू कैसे खा सकते हैं। अगर आप ये मानते हैं कि एग्जाम टफ हो रही है तो फिर आपको ये भी मानना होगा कि अगर कोई सच में आपके फी लेके प्रोफेशनल आदमी है तो आपको मटेरियल भी पहले से ज्यादा देगा।
ये सर और लेंदी करना पड़ेगा क्योंकि सब्जेक्ट लेंदी है। एक्चुअली सर हिस्ट्री में प्रॉब्लम ये आ रहा है कि बहुत सारी फैक्ट्स इंक्लूड करनी पड़ती है, डेट्स इंक्लूड करनी पड़ती है, डेटा इंक्लूड करना पड़ता है।
हाँ
खाली और खाली ऊपर सुपरफिशियल बात करेंगे तो वो हिट रेशो नहीं आएगा, बच्चों को पढ़ने में जो रेलेवेंट मटेरियल चाहिए वो नहीं मिल पाएगा। तो इसके लिए सर वो तो होगा ही सर, है ना। और ये मैं मानता हूँ कि आप जितना डेप्थ में पढ़ोगे हिस्ट्री जैसे विषय को उतना ही आपकी काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी। और बाकी सर ने जैसे कहा कि ऐसे जैसे टॉपिक में हेल्प हो जाता है और और भी सब्जेक्ट्स में हेल्प होगा सर।
बिल्कुल सर। और इनकी बातों में कौन आता है ज्यादातर, जो पूरा साल पढ़ते नहीं, फिर अब एग्जाम को जो भी एक दो महीने बाकी हो तो वही इनकी स्ट्रेटेजी ढूंढने चले जाते हैं कि अब क्या छोड़ना है, क्या छोड़ना है, क्या छोड़ना है। If you leave more things तो फिर वो तकलीफ हो जाएगी। दूसरा मैं जिक्र करना चाहूंगा वर्किंग प्रोफेशनल। वर्किंग प्रोफेशनल को क्या लगता है कि मेरे पास पैसा है तो मैं कुछ खरीद लूंगा तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, और उनका वही पैसा लूटने के लिए बिना कुछ रिसर्च किए बस ऐसे ही आजकल बहुत सारे लोग निकल पड़े दुकान लेके, अपनी दुकान भी नहीं ठेला लेके, कि ये फ्लैश कार्ड है, ये माइंड मैप है, ये ऑडियो नोट है और तुम पढ़ के इसमें से पास हो जाओगे। सिंपल थिंग, जिस टाइप के डेप्थ में प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जितना आप छोटा मटेरियल लेने जाओगे तो उतना ही वो जो दायरा है वो कम हो जाएगा कि उसमें से कुछ चीज निकल के आए। तो आप समझो वर्किंग प्रोफेशनल है तो UPSC का अलग कैटेगरी नहीं है कट ऑफ का, ना ही उनका अलग क्वेश्चन पेपर सेट हो रहा है। तो बाकी जो लोग जितना लंबा अगर पढ़ रहे हैं तो आपको भी उतना पढ़ना चाहिए, otherwise you will just simply give your money to such people but it will not help you. और ये जो बात है कि छोड़ दो छोड़ दो, तो हाँ तो बाबूजी ने कहा गांव छोड़ दो, सबने कहा पारो छोड़ दो, पारो ने कहा शराब छोड़ दो, तो उसी तरह नहीं तुम साइंस छोड़ दो, क्लास इलेवन ट्वेल्व की एन सी ई आर टी देखने की जरूरत नहीं, वर्ल्ड मैप छोड़ दो, वो तो कौन पूछता है, या वो तो पहले पूछते थे आजकल नहीं है, ये टॉपिक छोड़ दो वो टॉपिक छोड़ दो, वही करने बैठे तो एक दिन दुनिया ही छोड़ देनी।
हाँ हाँ सर, फॉर मिडीवल हिस्ट्री छोड़ दो, फिर कल्चर में इतना पोर्शन छोड़ दो, तो अल्टीमेटली सर UPSC, मैं तो ये कहूंगा कि पाँच सौ पेज पढ़ा के आप कोई इस रेफरेंस बुक को पढ़ोगे, एक या दो क्वेश्चन निकलता है, and that is the standard U P S C expect from every aspirant, क्योंकि the more we will read the more will be able to comprehend the topics around. दूसरी सर, ये जो छोटे मटेरियल्स की आपने बात की ना, फ्लैश कार्ड्स, माइंड मैप, उसमें सर दिक्कत ये आती है कि उसमें खाली फैक्ट लिखी होती है।
जी सर,
अब नॉर्मली कैंडिडेट जो होता है उसके उसको कंसेप्ट पता ही नहीं है, the candidate does not know the concept of a particular topic. Say for example एक शब्द लिख दिया गया है कटक, जो इस बार आया था, राइट। अब Cuttack is actually the term which is use for the military cantonments. अब कटक के पीछे बहुत सारे शब्द मिलेंगे, जैसे इस बार आपको शब्द पूछ दिया धन्य कटक कहाँ पे है। अब धन्य कटक मूलतः से कर अमरावती, मतलब आज के साउथ इंडिया, आंध्र प्रदेश के अंदर आपको मिलेगा। अब फ्लैश कार्ड में लिख दिया होगा कटक, अब कटक का मीनिंग, उसकी रेलेवेंस, कहाँ से शब्द निकल के आया, वो सब चीजें तो शायद आपको कोई कॉम्प्रिहेंसिव मटेरियल में मिलेगी या कहीं क्लास बस आपने जुड़े हो तो आपको, या बुक में पढ़ा होगा। अब होता क्या है कि बच्चा उसको याद करने की कोशिश करेगा, कैंडिडेट उसको ऊपर वो रट्टा कितना मार पाएगा। तो मेरे हिसाब से क्योंकि the subject is very lengthy, all the subjects, उसमें जितना कंसेप्चुअली पढ़ेंगे वो ज्यादा हेल्प करेगा और वही कंसेप्ट और स्टोरी लाइन ही उनको रिकॉल करेगी। बाकी डेटा को मैं इधर उधर का कंपाइल करके पाँच सौ शब्दों के अंदर या पाँच सौ अल्फा टर्म्स के अंदर मैं मटेरियल बना दूंगा बीस पेज का, पचास पेज का, तो it will not make sense sir.
Absolutely sir. एक उदाहरण में अगर इकोनॉमी और ये लक्ष्मीकांत का दूं, देखिए लोग की लक्ष्मीकांत लक्ष्मीकांत, चलिए हम लक्ष्मीकांत का एग्जांपल दें। लक्ष्मीकांत में मान लीजिए नौ सौ पन्ने हो और उसमें इंडेक्स और एम सी क्यू और ये सब हटा दो तो आठ सौ पन्ने मान लीजिए आपको पढ़ने, और जो भी प्रश्न आते हैं उसमें दस क्वेश्चन की वर्ड बाय वर्ड सॉल्व हो रहे हैं, तो फिर भी आप देखो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या है, आठ सौ पेजेस पढ़े तो दस सवाल सॉल्व हो रहे हैं, तो मैं इधर जीरो जीरो हटा दूं तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या है कि आपने अस्सी पेजेस पढ़ोगे तब जाके Polity का एक क्वेश्चन सॉल्व होता है। तो आप क्यों उम्मीद रखते हैं कि हिस्ट्री या ज्योग्राफी या इकोनॉमी या साइंस या किसी में दो दो पन्ने पढ़ेंगे और एक एक एम सी निकल के आए, तो हो नहीं सकता भाई। अब जैसे शेयर मार्केट की मैं बात करूं, पहले शेयर मार्केट कम पूछते थे, एक एक आध सवाल आए, अब पिछले दो साल से ऐसे दो दो तीन तीन सवाल पूछते हैं और वो भी नए जात के पूछते हैं, बीटा का क्या मतलब है, ये वाले चीज में आपने पैसा इन्वेस्ट किया तो टैक्स लगेगा कि नहीं।
तो इस बार मैंने ये किया कि मेरा नॉर्मली वो हैंडआउट था फिफ्टी पेजेस का, और मुझे उसमें कोई शर्म नहीं है, क्योंकि समझो अगर Polity में एक सवाल के लिए अस्सी पेज पढ़ने हैं तो इकोनॉमी में पचास तो पढ़ने पड़े एक सवाल के लिए। अब क्योंकि और ज्यादा प्रश्न आ रहे हैं और वैरायटी नहीं है, तो मैंने वो हैंडआउट जो चैप्टर था शेयर मार्केट वाला उसके बढ़ के अभी सेवन जीरो सेवेंटी पेज हो गए। तो अगेन जो प्रोफेशनल है तो वो तो, और मैं आपको एग्जांपल भी दे, ऐसा नहीं हवा में मैं बोल रहा हूँ कि ये पूरा आप हैंडआउट के कुछ स्क्रीनशॉट है, मैंने पूरी नई चीज share selling, equity dilution, delisting कब होता है, उसके क्या आयाम है, से लेके अलग अलग काफी उसमें नए नए पॉइंट्स मैंने ऐड किए।
उधर से।
जस्ट हाँ यस, कि ए डी आर जी डी आर में भी अब नए अपडेट्स आए हैं, इक्विटी डाइल्यूशन कब होता है, शेयर स्प्लिटिंग कब होता है, ये अभी एच डी एफ सी में शेयर स्वैपिंग हुआ वो क्या था, एक एक दो दो लाइन में पढ़ने पर पढ़ना तो है, तो फिर भाई मेहनत तो करनी पड़ेगी। एनीवेज कमिंग बैक, तो ये तो चीजें हुई। उसी तरह मैं बात करूँ कि जैसे मार्सुपियल्स, मतलब ये कांगारू जैसे जानवर जो सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, उसके बारे में प्रश्न पूछा। अब ये तो साइंस या बायोलॉजी की क्लास ट्वेल्व की किताब में है तो पढ़ना पड़ेगा, सिलेक्टिवली भी पढ़ना पड़ेगा। फिर आप वो देवदास वाला नहीं, ये भी मैं छोड़ दूंगा, मैं तो आर्ट्स कॉमर्स से हूँ, तो भाई you will have to put effort, आपको पास होना है।
सर इवन बायोलॉजी में जो आजकल अभी सवाल आ रहा है वो वैक्सीन रिलेटेड पिछले दो साल से आए थे, उसका जो बेसिक है डी एन ए के ऊपर था, एम आर एन ए के ऊपर था, वो भी बायोलॉजी के चैप्टर्स अगर आप पढ़ के गए होगे तो उसको इम्प्लाई कर पाओगे और क्वेश्चन को सॉल्व करने में बहुत हेल्प करेगा। तो कुछ कुछ चीजें ऐसी बच्चों को ऐसी हो गई है नोशन कि हम पढ़ेंगे उससे ही जहां से क्वेश्चन सीधा आना चाहिए। मेरा ये मानना है कि आप पढ़ो उस तरह से जहां से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओ, क्योंकि वो जो रीडिंग आपने किया है उसका एप्लीकेशन आप सॉल्यूशन में लेके जाओ। क्योंकि सर सब्जेक्ट ऐसे बहुत डाइवर्स है, तीन चार स्टेटमेंट ऐसे दिए होंगे साइंस एंड टेक के अंदर या Current Affairs के अंदर जो चार अलग अलग एरिया से कवर कर रहे हैं, तो जितना वाइड रीडिंग होगा उतने ही हम सॉल्यूशन के ऊपर आ पाएंगे, वो तो वरना तो पॉसिबल ही नहीं है।
एब्सोल्युटली सर। खैर तो रिपीटर्स गड्ढे में गिरने से बचे, उसकी ये कुछ जनरल एडवाइजरी हमको देनी थी वो दी। अभी हम लोग ये पूरी प्लेलिस्ट बनने वाली है जिसमें सब्जेक्ट स्पेसिफिक जाएंगे कि इकोनॉमी में क्या ध्यान रखना है, ज्योग्राफी एनवायरनमेंट में क्या ध्यान रखना है, हिस्ट्री कल्चर में क्या ध्यान रखना है, Polity I R में क्या ध्यान रखना है, उसमें क्या ट्रेंड चल रहा है, क्या आपकी गलतफहमियां हैं, उन सबको करना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँ आपको कि देखिए बिगिनर्स के लिए आरंभ या Foundation Batch हमारे चलते रहते, वो तो चल ही रहे, लेकिन जो रिपीटर्स हैं कि जिन्होंने मान लीजिए चालीस परसेंट उनको आता था, अभी चालीस करेक्ट हुए, पचपन करेक्ट करने, प्रीलिम पास करने सपोज, तो उनको तो इतना लंबा कुछ पढ़ने की जरूरत, छह सौ आठ सौ घंटे तक वीडियो देखने की जरूरत नहीं, उनको सिर्फ नया इंक्रीमेंटल नॉलेज गेन करना है। तो ऐसे रिपीटर्स जिनके बारे में यूजुअली UPSC इंडस्ट्री में कम बात होती है, उनकी इस तकलीफ को हल करने के लिए हम लेकर आ रहे हैं Repeaters Batch, जिसके अंदर fresh material, fresh test series, नए ट्रेंड के हिसाब से पढ़ाई। हालांकि उसमें वीडियो के आवर्स कम होंगे, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं आपके मान लीजिए चालीस करेक्ट हो रहे थे और पचपन आपको अब करेक्ट करने क्वेश्चन, तो उसके लिए कोई वापस पूरा जीरो से पढ़ना नहीं है, तो उसमें घंटे कम होंगे वीडियो लेक्चर्स के, पढ़ाई बाकी आपको पी डी एफ और जो भी किताब है उसमें से आपको ज्यादा करनी है, उस हिसाब से वो Repeaters Batch बनेगा।
इसमें क्या उसके खास बातें, टीचर्स की तरफ से फ्रेश पावर पॉइंट या हैंडआउट्स, स्टडी मटेरियल जो Unacademy आपको देगा, पीटी सेवन थर्टी मतलब पिछले three sixty five, three sixty five, सात सौ तीस या जो दिन हुए पिछले दो साल के Current Affairs, वो भी नए ट्रेंड के हिसाब से। अलग से एंशिएंट और मिडाइवल के अंदर ये जो भी प्लेसेस, डिक्शनरी, एडवांस चीजें पूछी जा रही हैं जो अलग अलग एडवांस किताबों में, सो मान लीजिए एल बशम, उपिंदर सिंह से लेके बड़े बहुत ऑथर्स हैं, तो उनके तो सारे सात सौ हजार पन्ने आप पढ़ नहीं सकते, तो condense material, value addition pack जिसे कहें। तीसरा आप देखते हैं कि आजकल कुछ मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट स्कीम में भी एडवांस लेवल के फैक्ट्स पूछे जाते हैं, फिर ये पद्मश्री, पद्म भूषण वगैरह मेडल्स, खेल रत्न मेडल वगैरह, वो सब जो जनरल जनरल नॉलेज पूछी जा रही है, असल में वो सरकार की एक इंडिया ईयर बुक आती है, Ministry of Information and Broadcast release करती है। अब वो भी हजार पन्नों की किताब ना आपको खरीदनी है ना पढ़नी है, उसकी जो क्रक्स है या जिस्ट है उसका जो काम के लिए है एग्जाम के लिए, उसकी आपको पैक मिलेगी study material. Places in news और मैप बेस्ड जितने भी टॉपिक्स रहे उसकी आपको अफलातून मल्टीमीडिया वाली पीडीएफ फाइल मिले। Sports medal, general knowledge type का और भी जो पूछा जा रहा है, खासकर दो हज़ार तेईस में पूछा था, तो उसकी भी आपको कवरेज का पूरा मटेरियल मिले। और भी कुछ, ये तो मैंने आपको चार पांच बड़े उदाहरण दिए जो अलग से फ्रेश चीज बन रही है। एंड लास्टली क्विज या mock test, fresh question as per new trend. दूसरा कि UPSC के जो एलाइड एग्जाम है, जैसे CDS है, सीपीए, CAPF है, Indian Engineering Service exam, E P F O पूरा नहीं पर उसके सिलेक्टिव पार्ट्स, उसको भी आप देखें तो आपको अंदाजा आ जाता है कि आजकल क्या पूछने का ट्रेंड है, या ये प्रोफेसर अब बदल चुके हैं और ये नए प्रोफेसर को ऐसा ही पूछने की या ये उनका दिल है इस चीज में। जैसे मैंने आपको बताई जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का कितना वेटेज है उसमें फूड प्रोडक्ट का, वो तो दस साल तक ट्रेंड में नहीं था, पर दूसरी एग्जाम आप देखो वहां तो आपको दिख जाए। मनी मल्टीप्लायर के बारे में कुछ एक बार पूछा कि आप एक लाख रुपए विड्रॉ करते हैं तो एम थ्री मनी सप्लाई कितना होगा, चेंज नहीं होगा, तो वो वाली चीज भी आप CDS या कहीं पर देखें तो ऐसा वो पूछ रहे थे कुछ, तो उनकी भी एलाइड एग्जाम के सारे question, selective question topic wise, उसकी भी आपको प्रैक्टिस मिले। ऐसी ये फ्रेश टेस्ट सीरीज बन रही है। और ये सब कुछ it is just like Netflix की आपको हर एक अलग अलग छोटी चीज के ना पैसे देने हैं कुछ, जस्ट लाइक नेटफ्लिक्स आप एक सब्सक्रिप्शन लेते हैं, live classes by top educators, high quality power point के साथ पढ़ाई, नोट्स फॉर Revision, प्रीलिम और mains की test series, mains test series with evaluation, CSAT की training as per the latest trend. उसके अलावा भी और एड ऑन पैकेज होते हैं जैसे मेंटोरशिप और ऑप्शनल सब्जेक्ट की आपको तैयारी करनी है, ये सब कुछ आप, और उसमें भी up to fifty percent off, उसके लिए सब डिस्काउंट कोड और link is in the description, आप उसका बेशक से पूरा फायदा उठाएं। सर आप इसमें कुछ बताना
जी सर, ये बैच स्पेसिफिकली टारगेटेड ही है रिपीटर्स बच्चों के लिए और इनफैक्ट जो सिलेक्शन का रेशियो के पॉइंट ऑफ से भी देखेंगे तो जितने भी फ्रेशर स्टूडेंट हो उससे कंपेयर में रिपीटर्स का जो रेशियो है सेकंड और थर्ड अटेम्प्ट, तो उनको कंसाइज टाइम में बहुत ही इफेक्टिवली हम ये सॉल्यूशन देने की कोशिश कर रहे हैं।
चाहिए।
तो मैं ज़रूर से welcome करूंगा कि आप हमारे साथ जुड़िए और आपकी जो भी क्वेरीज है मेन, तो खास करके जहां जो आप दुविधा में फंस गए हो, काइंड ऑफ एक चक्रव्यूह में फंस गए हो, उससे बाहर निकलिए।
जी सर, और यहाँ पर सब टॉप एजुकेटर्स के साथ ये पढ़ाई होने वाली है। इसके बाद अब आप देखिए ये पूरी एक प्लेलिस्ट बन रही है ताकि आप सिस्टमेटिकली चीजों को समझ सके। तो हमने ये जनरल एडवाइजरी तो खैर बात हुई, अब इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो बनेगा उसमें इकोनॉमी स्पेसिफिक बात, इसके बाद ज्योग्राफी एनवायरनमेंट स्पेसिफिक बात, हिस्ट्री कल्चर स्पेसिफिक बात, और वो भी सब टॉप एजुकेटर्स के साथ एक एक करके ये सारी चीजें आ रही है। चैनल को आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, खासकर तो प्लेलिस्ट को आप इसको खास आप बुकमार्क या वॉच लिस्ट में डाल देना। तो इसके बाद हम वीडियो में जो मिल रहे हैं उसमें मैं बात करूंगा इकोनॉमी की, बाद में ज्योग्राफी एनवायरनमेंट के लिए सुदर्शन सर पूरी एक कॉम्प्रिहेंसिव उनकी बात वो रखेंगे, हिस्ट्री कल्चर के अंदर क्या अब नया चल रहा है या क्या ख्याल रखना है प्रतीक सर बात करेंगे, and so on. So see you in the next video, let's crack it.
Let's crack.